हेलो जी कैसे हो आप सब आप सब को नमस्ते और प्रणाव ये पोधा मैंने कर लगाया था ये पक्षियों ने चचेड कर पता नहीं क्या क्या बाहर निकाल दिया तो मैं इसको ठीक कर रहे हूं तो और ये थी मिर्ची मैंने बीज डाल दिये थी इसके अंदर तो ये हो गए है उगनी चाल हो गए है पोधा ये है जो मैंने नया लगाया इसके अंदर और ये है अलग से जिसे हम यहां पर बोलते हैं बिच्छो भाव तो ये मैंने इससे पहले वाले वीडियो डाली थी उस दिन ही लगाया था ये तो तीन पोधे हैं तीनों में ग्रोध होनी शुरू हो गई है पतिया निकला आई है और ये मैंने छोटी-छोटी टहनी करकी ही लगाई थी एक डेड़ी इंच की ही टहनी लगाई थी मैंने ये देख सकते हैं तो इनकी ग्रोध होनी चालू हो गई है और इससे पहले मैंने आपको आज भी लगाया है वो पोदा तो इसमें है एक चोटा सा अलूर का पोदा यह देखी जो तीसरा वाला रखा इसमें और यह है निम्बू जो इससे पहले निम्बू का बढ़ा पोदा था वो हो गया खराब खराब होने के बाद हमने यह दूसरा बोदर लाकर लगाया तो इसमें अब छोटे छोटे निम्बू आने चालू हो गया है और इसमें बहुत सारे काटे हैं तो अब यह हो गया है नास्ता बना लिया है मैंने थोड़ा सा तो चाए और पोहा आप भी कर लीजिए सुवेश-सुवेश खाना तो दूपैर को ही बनता है और यहाँ पर मैं ले लेती हूँ घिया उबाल कर नमक डाल कर उबाल लेती हूँ रायता बनाने के लिए तो यह साइड में रख देती हूँ इससे पहले मैं करते हूँ काम तो यहाँ पर यह पी रहे थे चाए चाय पीने के बाद हमारा आया है कुरियर तो उसकी अन्बोक्सिंग करेंगे तो आपके साथ शेयर करेंगे वो वीडियो देखी और ये है इनका पॉन की पैड़ कर देख सकते हैं आप बहुत सारी फ्रैंट बोलती हैं कि आपके पास दूसरा पॉन होगा तो दूसरा ये वला है तो अमारे जो कुरियर था वो आ गया है देखी आपके सामने रखे हैं तो एक तो ये है इसके अन्बोक्सिंग कर रहे हैं देखे इसके अंदर क्या निकलता है आपके सामने होगा कि आपके सामने हो आपके सामने हो आपके सामने होगा कि आपके सामने हो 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 आपके सामने क्लियर में क्या आया था आपके सामने है एक तो है चपल दूसरा है हेड़ भॉन तो ये दोनों चीचे जरूरी थी इसलिए हमने मलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाए